Hello friend, welcome to the channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं हमारे माइक्रोबायोलॉजिकल या माइक्रोबियल आसे के अंतर्गत जो तीन मेथड हैं उनमें से पहले मेथड का एनिमेशन प्रेजेंटेशन, यानी कि एनिमेशन की मदद से हम समझने वाले हैं आपके Cylindrical Plate Method को, या इसी को हम एक और नाम से जानते हैं जिसे हम बोलते हैं Cup plate method. क्यों Cup plate method बोलते हैं, क्या प्रिंसिपल है, सबका डिटेल हमने व्हाइट बोर्ड सेक्शन पे अपलोड कर दिया है एक्सप्लेन के साथ। बस मैं केवल आपको समझाने वाला हूँ प्रोसीजर को हेल्प एनिमेशन के साथ। चलिए यहाँ पे कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। इस प्रोसेस को पूरा करने के लिए हमें एक मीडिया की ज़रूरत पड़ेगी। इस मीडिया में हम हर उन चीज़ों को ऐड करेंगे जो कि micro-organism के ग्रोथ को सपोर्ट करेगा। चूँकि मीडिया हम यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे हमको एक बैक्टीरियल सैंपल की भी ज़रूरत पड़ेगी। ये जो बैक्टीरियल सैंपल होगा वो सूटेबल होगा और ससेप्टेबल होगा रेस्पेक्टिव antibiotic के रेस्पेक्ट में। अब हमने मीडिया देखा और मीडिया में हमने बैक्टीरिया को भी इंक्लूड किया, तो हमको टेस्ट करने के लिए antibiotic तो चाहिए ही होगा। ये antibiotic दो तरीके के होते हैं। वैसे antibiotic के टाइप नहीं है, जिस antibiotic का हमको इवेल्युएशन करना है वो हमारा टेस्ट antibiotic कहलाएगा, और जिसके कंपेयर में हम अपने टेस्ट का इवेल्युएशन करेंगे वो हमारा स्टैंडर्ड या तो रेफरेंस कहलाएगा। यानी कि जिसकी तुलना करनी है वो टेस्ट, जिससे तुलना करनी है वो स्टैंडर्ड। ये दो प्रोसेस को हम फॉलो करेंगे। यहाँ पे हमको जोन ऑफ inhibition निकालना है और जोन ऑफ inhibition निकाल करके हम ये बता सकते हैं कि कौन सा antibiotic ज़्यादा पावरफुल है। ये रही बेसिक के बारे में। चलिए मैं आपको एनिमेशन की मदद से समझाता हूँ ताकि वन टू वन के फॉर्म में आप आस-, आसानी से समझ सकें। हम सबसे पहले कंसिडर करते हैं एक बैक्टीरियल सैंपल को। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं अपने सैंपल होल्डर पे, यानी कि सीधा सीधा बोला जाए तो ग्लास वेसल्स पे, ये एक बैक्टीरिया का सैंपल है। ये बैक्टीरिया आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली स्पेसिफाइड है, यानी कि आप हर एक टेस्ट के लिए कोई भी रैंडमली बैक्टीरिया का सैंपल नहीं लेंगे। हर एक antibiotic के रेस्पेक्ट में चार्ट दिया हुआ है, ये चार्ट भी हमने एक्सप्लेन किया है। इस चार्ट के अकॉर्डिंगली आपको micro-organism को सेलेक्ट करना पड़ेगा, उनके सस्पेंशन को लेना पड़ेगा। सो यहाँ पे हम ले लेते हैं, ये एक बैक्टीरियल का सैंपल है। अब क्या करने वाले हैं, हम एक मीडिया प्रिपेयर करेंगे। मीडिया यूँ तो शुरू में लिक्विड मीडिया होगी, लेकिन धीरे से जब वो टेम्परेचर को डाउन करोगे आप तो वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें अगार को यूज़ किया है एज अ सॉलिडिफाइंग एजेंट। तो ये अगार मीडिया है, ये एक Petri प्लेट या Petri dish जिसको भी आप बोलते होगे, इस पर ये रखा हुआ है। नेक्स्ट बारी आती है हमारे ये मीडिया को Petri dish में प्लेस करने की। मीडिया आपने प्रिपेयर कर लिया था, इस मीडिया को आपने Petri प्लेट पे ट्रांसफ़र कर दिया, थोड़ी देर रख दिया ताकि ये मीडिया सॉलिडिफाई हो सके। इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, इस बैक्टीरिया के सैंपल को ट्रांसफ़र करेंगे। वैसे तो दो तरीके एक्सप्लेन किए गए हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप बैक्टीरिया के सैंपल को सुपरफिशियली उसके ऊपर ट्रांसफ़र कर दो, जो कि हम आगे जाकर देखेंगे डिस्क डिफ्यूजन मेथड में काम आता है और किसी किसी लिटरेचर में ये भी बताया गया। But most of the cases दो चीज़ों को फॉलो करने की सजेशन दी गई है। वो ये है कि एक ऐसा मीडिया जिसमें हम अपने माइक्रोबियल आसे को परफॉर्म करना चाहते हैं उसमें हम ऑलरेडी अपने बैक्टीरिया के सैंपल को मिक्स कर देंगे। मतलब क्या हुआ, देखिएगा ज़रा ध्यान से, हमने एक मीडिया प्रिपेयर किया, ये मीडिया आपके बैक्टीरिया के सैंपल के साथ मिक्सअप होगा। ये जो हमारा बैक्टीरिया का सैंपल है इसको हम इसमें मिक्सअप कर देंगे। जस्ट फॉर एग्जांपल यहाँ पे स्टेफाइलोकोकस को यूज़ किया गया है, तो इस स्टेफाइलोकोकस को हम मीडिया के साथ मिक्स करेंगे और इन दोनों के मिक्सचर को हम इस मीडिया में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इससे क्या होगा, वो uniformly throughout each and every part of the particular media वो जाकर के आराम से बराबर होमोजीनियसली मिक्स हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा मीडिया, हमने ट्रांसफर कर दिया बैक्टीरिया को दोनों को। आगे का स्टेप क्या कहता है, एक खांचा बनाना। अब जरा वापस से देखिएगा, मैं इसको पीछे कर देता हूँ। ये हमारा मीडिया है और मैंने आपको हलवे के एग्जाम्पल से दिखाया भी है व्हाइट बोर्ड में। इस मीडिया में हम एक डायमीटर को यूज़ करते हुए इसमें कट लगाएंगे, होल लगाएंगे। होल लगाने के लिए जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं वो या तो स्टेनलेस स्टील का बना हो, या तो फिर ग्लास का बना हो, या तो एल्यूमिनियम का बना हो, जिसका आउटर डायमीटर 8 एम एम और इनर डायमीटर 6 एम एम का होगा। तो इसकी मदद से हम लोग depending on your object cavity create करते हैं। चूँकि ये एनिमेशन है, जस्ट समझाना है मुझे कंपेयर करते हुए, तो मैंने ब्लाइंडली रैंडम अमाउंट में कप को होल कर दिया है, इसीलिए इसका नाम कप प्लेट कहलाता है। सो ये मैंने एक होल किया, ये मेरा दूसरा होल हो गया, ये मेरा रेस्पेक्टिवली तीसरे होल हो गए। अब मैंने चौथा होल भी किया, ये मेरा नेक्स्ट पांचवा और ये छठवां। तो ऐसे ही ब्लाइंडली आपको होल करते जाना है, बट यहाँ पे हमने ब्लाइंडली यूज़ किया, वहाँ पे आसपास स्पेसिफिकेशन आप यूज़ करोगे। सो ये दोनों क्या हैं, ये हैं परफोरेशन ऑन मीडिया प्लेट। ये एक प्रकार से गड्ढा है। अब इसका नाम जो कप प्लेट पड़ा उसका लॉजिक भी समझ लीजिए। ये जो Petri प्लेट है वो तो Petri प्लेट ही है ना, प्लेट मतलब प्लेट। अब इसके ऊपर जो गड्ढे हमने किए हैं वो कप के आकार के खांचे बनते हैं ऐसे, तो इसीलिए इसको बोला गया है Cup plate method, saucer और ये आपका कप। तो इस तरीके से ये Cup plate method को रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि उसी के जैसा दिखाई दे रहा है। अब हम क्या करेंगे, हम antibiotic के सैंपल को लेंगे, जिस antibiotic का आपको कंपेयर करना है, जिससे कंपेयर करना है उनको लेंगे। लेकिन अच्छे समझ में आ जाए आपको इस एनिमेशन की मदद से, इसलिए मैंने कई सारे antibiotic को ले लिए हैं अलग-अलग कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए, अलग-अलग antibiotic को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने कलर यूज़ किए हुए। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इस जो कैविटी है, ये जो खांचा है, इसमें हम antibiotic को फिल करेंगे। सपोज ये मेरा पहला antibiotic है, पहले आप ध्यान दीजिएगा, ये हरे कलर का है, तो इसे मैंने उस गड्ढे पर फिल कर दिया। अब दूसरा antibiotic लिया येलो कलर का, इसे भी मैंने गड्ढे में फिल कर दिया। तीसरा लिया, चौथा लिया, इस तरीके से रेस्पेक्टिवली मैं इन सबको खांचे में फिट कर देता हूँ। अब क्या होता है, प्रिंसिपल ये कहता है कि भाई जब हम किसी antibiotic को डालेंगे खांचे में, तो इस खांचे में है क्या, इसमें है हमारा मीडिया, इस मीडिया में है हमारा अगार। तो क्या होगा, अगार में पानी है और ये कंसनट्रेटेड है आपका antibiotic, ठीक है, ये antibiotic है, तो इसकी प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली ये धीरे धीरे डिफ्यूज़ होना स्टार्ट करेगा इस तरफ। डिफ्यूज़न का प्रिंसिपल भी आपको पता है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव होगा, तो ये अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंगली डिफ्यूज़ होगा। और दूसरी चीज़, इस पूरे मीडिया में बैक्टीरिया तो है ही, तो ये जो पूरा आप मीडिया देख रहे हो हर जगह बैक्टीरिया प्रेजेंट होगा। बैक्टीरिया धीरे धीरे इंक्यूबेट करने के बाद ग्रोथ होना नजर आएगा और ये बैक्टीरिया ग्रोथ होगा अगर आपके antibiotic की एफिशिएंसी नहीं होगी या आपका antibiotic रेजिस्टेंस होगा। अगर आपका antibiotic अच्छे से काम करता है तो वो इस बैक्टीरिया को ग्रोथ होने नहीं देगा। सो हमारा प्रिंसिपल आपको समझ में आ गया, पूरी जगह मैंने बैक्टीरिया को रिप्रेजेंट कर दिया डॉट की मदद से। अब क्या होगा वो देखिएगा, <clears throat> इसको मैं थोड़ा क्लियर कर दूं ताकि आपको चीज़ें और अच्छे से दिख सकें। सो ये यहाँ तक ओके है, यहाँ तक कोई इशू नहीं। अब अगला स्टेप देखिए, ये जो आपके अलग-अलग कलर के हैं ये हमारे कैविटी है जिसमें हमने अलग-अलग antibiotic को फिल किया हुआ है। थोड़ी देर बाद जब हम इसको इंक्यूबेट कर देंगे तो ये अपनी नेचर के अकॉर्डिंगली डिफ्यूज़ होना स्टार्ट करेगा। पहले आप हरे वाले पे फोकस करिएगा, यहाँ पे आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा है। जैसे ही थोड़ी देर बाद इंक्यूबेट होगा, इंक्यूबेट होने के बाद ये जो antibiotic है वो डिफ्यूज़ होगा और डिफ्यूज़ होकर के इस एरिया को हटा देगा। तो इस जो वाइट एरिया आप देख रहे हो ना, अब इसको मैं फिर से समझाता हूँ। ये वाइट एरिया यहाँ से यहाँ तक, इस तरफ देखोगे तो यहाँ तक, ऊपर की ओर देखेंगे तो यहाँ तक, नीचे की ओर देखेंगे तो यहाँ तक, तो ये जो पूरा एरिया है वहाँ तक कोई भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं हो पाएगा। ये जो कलर है केसरिया टाइप का हल्का सा कलर, इसको वो हटा रहा है। इसका मतलब यह है कि इतने दूर तक कोई भी micro-organism ग्रो नहीं हो पाया। ये इसका जोन ऑफ inhibition है। वैसे ही आप देखोगे अगले वाले का जो हल्का सा ब्लू कलर है उसका जोन ऑफ inhibition ये देखा, आप रेड का ये देख लो, आप ब्लू का ये देख लो, और ये जो आपका ब्लू हटा रहा है वो सबसे ज़्यादा हटा रहा है, और ये जो पूरा वाइट का जोन है वही हमारा जोन ऑफ inhibition है। वैसे ही ये आपका पर्पल का हो गया, जबकि येलो कुछ भी नहीं कर पा रहा है, कोई जोन ऑफ inhibition नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इस जोन ऑफ inhibition को स्केल से नाप लेंगे। हर एक को नापना है तो आपको हर एक को नाप लीजिए, एक को चेक करते हो तो एक को चेक कर लो, कंपेयर करना है टेस्ट और आपके स्टैंडर्ड से तो दोनों को कंपेयर कर लीजिए। जिसका जो डायमीटर है वो ज़्यादा होगा ये इस तरीके से, उसका जोन ऑफ inhibition ज़्यादा है, स्वाभाविक सी बात, और जिसका जोन ऑफ inhibition ज़्यादा है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो हम इन दोनों को स्केल की मदद से नाप लेते हैं और यही हमारा कराता है मेजरमेंट ऑफ रेडियस और diameter, and that is actually में जोन ऑफ inhibition. उम्मीद करता हूँ कि ये छोटे-छोटे जो एनिमेशन वीडियो हम बना रहे हैं वो आपके काफ़ी काम आ रहे होंगे, एटलीस्ट कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। ये animation video full and final तो नहीं है, लेकिन अगर आपने हमारे व्हाइट बोर्ड सेक्शन को देखा होगा, उसको देख करके समझने के बाद आपने इस एनिमेशन को देखा होगा तो आपको 100% बेनिफिट होगा। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हैं तो एक बार हमारे व्हाइट बोर्ड सेक्शन पे जाके देखिएगा, वहां पे आपको डिटेल मिल जाएगी। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।